हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो के अंदर HTML में मार्क्यू टैग कर रहे हैं और साथ में हम मार्क्यू टैग के जो प्रीवियस एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चंस आए हुए हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मार्क्यू टैग का यूज़ टेक्स्ट या इमेज को वेब पेज के ऊपर मूव कराने के लिए या scroll कराने के लिए यूज़ किया जाता है। तो जो हमारा मार्क्यू टैग है वो हमारा क्या है, पेयर्ड टैग है। पेयर्ड टैग का क्या मतलब होता है कि अगर आप उसको ओपन करते हो तो आपको उसको क्या है, क्लोज भी करना पड़ेगा। जो मार्क्यू जो टैग है वो बाय डिफॉल्ट क्या है, राइट टू लेफ्ट मूव होता है अगर आप उसकी डायरेक्शन मेंशन नहीं करते हो तो। मार्क्यू टैग का यूज़ कहाँ होता है, ये आपको न्यूज़ के अंदर देखने को मिलेगा। जैसे आप न्यूज़ वगैरह देखते हो तो आप देखोगे कि न्यूज़ चैनल पे नीचे क्या होती है, जो न्यूज़ है ना वो scroll कर रही होती है। तो हम मार्क्यू टैग की हेल्प से ये चीज़ कर सकते हैं, या फिर इवेंट्स वगैरह या नोटिस वगैरह दिखाना हो तब आप मार्क्यू टैग का यूज़ करते हो। तो ये हमारा मार्क्यू टैग है। मार्क्यू टैग की हेल्प से हम इमेज और टेक्स्ट को क्या है, वेब पेज के ऊपर scroll कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट जो मार्क्यू टैग होता है, इमेज या टेक्स्ट जो by default left side move होता है, आप इसकी डायरेक्शन सेट कर सकते हो, राइट साइड मूव कर सकते हो, अप साइड डाउन, आप इसमें कोई भी डायरेक्शन सेट कर सकते हो। बट बाय डिफॉल्ट जो डायरेक्शन होती है वो लेफ्ट होती है। आप अपने मार्क्यू का बैकग्राउंड कलर भी सेट कर सकते हो। तो बीजी कलर एट्रीब्यूट होता है जिससे हम मार्क्यू का बैकग्राउंड कलर सेट कर सकते हैं। तो ये हमारे मार्क्यू के एट्रीब्यूट्स हैं। डायरेक्शन एट्रीब्यूट की हेल्प से आप क्या है, मार्क्यू को डायरेक्शन दे सकते हो कि आपका मार्क्यू किस साइड मूव हो। बीजी कलर एट्रीब्यूट की हेल्प से आप मार्क्यू को कलर असाइन कर सकते हो। आप लिख भी सकते हो रेड कलर का नेम, या आप हेक्सा के अंदर कोड डाल सकते हो। जो हैश से लिखे जाते हैं ये हमारे हेक्सा के कोड होता है। उसके बाद आप मार्क्यू को विड्थ और हाइट असाइन कर सकते हो। बिहेवियर एट्रीब्यूट की हेल्प से आप क्या है, मार्क्यू सेट कर सकते हो कि मार्क्यू जो आपका टेक्स्ट या इमेज है वो scroll हो या बाउंस करे या स्लाइड हो। तो ये अलग अलग बिहेवियर होते हैं। बाय डिफॉल्ट जो बिहेवियर होता है वो स्लाइड बिहेवियर होता है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, हमने बिहेवियर कोई भी नहीं दिया हुआ, तो बाय डिफॉल्ट ये स्लाइड बिहेवियर चल रहा है। स्लाइड का मतलब होता है कि आपका जो टेक्स्ट या इमेज है ऐसे स्लाइड की तरह मूव होती रहती है, तो ये बाय डिफॉल्ट बिहेवियर होता है। नेक्स्ट एट्रीब्यूट है scroll अमाउंट। तो आप इसके अंदर मार्क्यू कितने डिले करके आप उसको scroll करवाना चाहते हो तो वो आप scroll अमाउंट के अंदर वैल्यू मेंशन करोगे। कम वैल्यू मेंशन करोगे तो आपका जो मार्क्यू टैग है वो स्लो स्लो मूव होगा। ज़्यादा वैल्यू दोगे तो आपका जो मार्क्यू टैग है, जो टेक्स्ट है या इमेज है, वो फास्टली मूव होएगी स्क्रीन के ऊपर।
अब हम मार्क्यू टैग का प्रैक्टिकल करके देखेंगे। तो ये हमने नोटपैड के अंदर HTML का बेसिक स्ट्रक्चर लिखा है। ये मैंडेटरी है, ये आपने एज इट इज़ लिखना है। बॉडी टैग के अंदर हम मार्क्यू टैग लिखेंगे। तो यहाँ पे आप लिखोगे मार्क्यू, जो आपके टैग का नाम है। जो टेक्स्ट आप वेब पेज के ऊपर मूव करवाना चाहते हो, देन आप वो टेक्स्ट लिखोगे। तो जैसे हमने यहाँ पे टेक्स्ट लिख दिया, उसके बाद आप क्या करोगे, मार्क्यू टैग को क्लोज कर दोगे। देन हम फाइल को सेव कर रहे हैं। फाइल में जाके भी आप सेव कर सकते हो, शॉर्टकट की कंट्रोल एस से भी कर सकते हो। आपने यहाँ पे फाइल का नेम देना है, तो यहाँ पे हम मार्क्यू दे रहे हैं डॉट, आपने यहाँ पे एक्सटेंशन लगानी है जो कि HTML है। उसके बाद आपने लोकेशन सेट करनी है जहाँ भी आपने अपनी फाइल को सेव करना है। देन आपने यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। डेस्कटॉप पे हमारी फाइल सेव है। अभी हम इसको रन करके देखते हैं। तो आप देखोगे कि आपकी जो वेब पेज के ऊपर क्या है, जो टेक्स्ट है हमारा scroll होना स्टार्ट हो गया। तो बाय डिफॉल्ट जो इसकी डायरेक्शन है वो लेफ्ट साइड है। अगर आप टेक्स्ट का साइज इंक्रीज करना चाहते हो तो आप इसको एच वन टैग के अंदर भी लिख सकते हो। तो हम यहाँ पे क्या है, एच वन टैग का यूज कर रहे हैं। H one tag heading tag होता है और जो ये लार्जेस्ट हेडिंग प्रोड्यूस करने का काम करता है। हम फाइल को सेव करेंगे और देन हम इसको क्या करेंगे, रिफ्रेश करेंगे, F5 कर रहे हैं। तो अब आप देखोगे कि जो आपका टेक्स्ट का साइज क्या है वो इंक्रीज हो चुका है। अगर आप अपने जो मार्क्यू टैग है उसको बैकग्राउंड कलर देना चाहते हो तो बीजी कलर एट्रीब्यूट का यूज करोगे। उसके बाद आप जो भी कलर देना चाहते हो वो आप कलर दोगे। तो यहाँ पे हमने येलो दिया, फाइल को सेव किया और इस फाइल को रिफ्रेश किया। तो अब आप देखोगे कि जो जो मार्क्यू का बैकग्राउंड कलर है वो क्या हो चुका है, येलो हो चुका है। जिस तरह हमने टेक्स्ट को scroll करवाया है, हम एज इट इज इमेज को भी scroll करवा सकते हैं। तो हम एक और मार्क्यू टैग लेंगे जिसके अंदर हम इमेज टैग को यूज करेंगे। अब हम इस मार्क्यू टैग के अंदर इमेज टैग लिखेंगे। तो IMG हमारे टैग का नाम है, SRC एट्रीब्यूट है, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, इमेज का पाथ पेस्ट करेंगे। तो हमारी डेस्कटॉप के ऊपर इमेज पड़ी है, आप इसके ऊपर राइट क्लिक करोगे। राइट क्लिक करने के बाद आप प्रॉपर्टी में जाओगे। प्रॉपर्टी के अंदर सिक्योरिटी के अंदर हमारे पास फुल पाथ पड़ा होता है। हम इस पाथ को सिलेक्ट करके कॉपी कर लेंगे।
देन हम इस पाथ को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, डबल कोटेशन को क्लोज कर देंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। तो ये हमें हमें क्या है, इमेज चाहिए। तो अभी हम इसको सेव कर रहे हैं, सिंगल इमेज है और इसको हम रन कर रहे हैं। तो आप देखोगे इमेज का साइज बहुत ज़्यादा है, तो हम क्या है, हाइट विड्थ सेट कर देंगे इमेज की। तो हम यहाँ पे हाइट एंड विड्थ एट्रीब्यूट का यूज करेंगे। जितने पिक्सल आप हाइट विड्थ देना चाहते हो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अभी हमें हमने यहाँ पे क्या है, 250 पिक्सल हाइट एंड विड्थ सेट की है। अभी हम इसको सेव कर रहे हैं और हमें क्या है, मल्टीपल स्क्रॉल इमेजेस करवानी है। तो अभी हम इसको क्या करेंगे, इमेज टैग को कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, मल्टीपल टाइम्स इसको पेस्ट कर देंगे। देन हम इसको सेव कर रहे हैं और यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, रन करवाएंगे। तो अभी हमने यहाँ पे रिफ्रेश किया पेज को, तो आप देख रहे हो कि हमारा यहाँ पे इमेज और टेक्स्ट दोनों क्या हो रहे हैं, scroll हो रहे हैं। तो आप इस टाइप से क्या कर सकते हो, scroll करवा सकते हो टेक्स्ट और इमेज। अगर आप मार्क्यू की डायरेक्शन चेंज करना चाहते हो तो अभी आप देखोगे लेफ्ट साइड जा रहा है। अगर आप चाहते हो कि ये राइट साइड जाए तो आप डायरेक्शन एट्रीब्यूट का यूज करोगे। तो यहाँ पे आप लिखोगे डायरेक्शन, स्पेस डालोगे और यहाँ पे आप लिखोगे डायरेक्शन is equal to और यहाँ पे आप लिख दोगे राइट, डबल कोटेशन क्लोज करोगे, सेव करोगे और इसको रिफ्रेश करोगे। तो अब आप देखोगे कि जो आपका मार-, मार्क्यू है वो क्या है, राइट साइड मूव होना स्टार्ट हो चुका है। हम नेक्स्ट एट्रीब्यूट कर रहे हैं scroll amount. Scroll amount attribute marquee tag की स्पीड को कंट्रोल करता है। जितनी वैल्यू कम दोगे उतना जो स्पीड है उसकी मार्क्यू टैग की स्लो होगी, जितनी वैल्यू ज़्यादा दोगे मार्क्यू टैग की स्पीड उतनी फास्ट होगी। तो जैसे कि हम स्क्रॉल अमाउंट के अंदर वैल्यू डाल रहे हैं वन, अभी हम इसको सेव कर रहे हैं और हम इस पेज को रिफ्रेश कर रहे हैं। तो आप देखोगे कि जो मार्क्यू टैग के ऊपर जो टेक्स्ट की क्या है, स्पीड बहुत स्लो हो चुकी है। अगर आप इसको फास्ट करना चाहते हो स्पीड को, तो आप क्या करोगे, जो स्क्रॉल अमाउंट की वैल्यू है आप इसकी वैल्यू इंक्रीज कर दोगे, फाइल को सेव करोगे, इसको रिफ्रेश करोगे, तब आप देखोगे कि जो आपका मार्क्यू टैग है उसकी जो स्पीड है वो क्या हो चुकी है, फास्ट हो चुकी है। नेक्स्ट एट्रीब्यूट कर रहे हैं on mouse over, on mouse out. इससे क्या होगा कि जब हम मार्क्यू के ऊपर अपना माउस लेके जाएंगे तब हमारा जो मार्क्यू टैग है वो स्टॉप हो जाएगा, वो scroll नहीं करेगा। जब हम उससे माउस साइड पे करेंगे, आउट कर देंगे माउस को, तब हमारा टेक्स्ट क्या है, scroll होना स्टार्ट हो जाएगा फिर से। तो इसके अंदर आप ओवर के अंदर लिखोगे स्टॉप, और आप यहाँ पे नेक्स्ट एट्रीब्यूट लिखोगे ऑन माउस आउट। जब हम माउस को आउट करेंगे तो हमारा क्या है, मार्क्यू टैग स्टार्ट होना चाहिए। अभी हम इसको सेव करेंगे और इसको हम रन कर रहे हैं। तो जैसे ही हम इसके ऊपर माउस लेके जाएँगे तो आप देखोगे कि आपका जो मार्क्यू का कंटेंट है वो scroll होना स्टॉप हो चुका है। जैसे ही हम माउस आउट करेंगे तो हमारा टेक्स्ट क्या है, scroll होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इस टाइप से क्या कर सकते हो, माउस के कर्सर के ऊपर जो अपना मार्क्यू टैग को क्या है, स्टार्ट एंड स्टॉप कर सकते हो। नेक्स्ट एट्रीब्यूट कर रहे हैं बिहेवियर। तो मैंने अलग से एक और मार्क्यू टैग लिया है, इसके अंदर हम बिहेवियर एट्रीब्यूट लिखेंगे। इसके अंदर हम वैल्यू डालेंगे ऑल्टरनेट, और इस टैग के अंदर मार्क्यू टैग की हम हाइट विड्थ भी सेट करेंगे। तो यहाँ पे हमने हाइट सेट कर दी है मार्क्यू टैग की और विड्थ भी सेट कर दी है। और यहाँ पे हम क्या है, बॉर्डर भी लगा रहे हैं। तो स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज करेंगे। स्टाइल एट्रीब्यूट के अंदर आप बॉर्डर यूज करोगे, बॉर्डर के अंदर आप कोई भी स्टाइल लिख सकते हो। तो यहाँ पे हमने सॉलिड लिख दिया, डबल कोटेशन क्लोज किया। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अभी हम इसकी डायरेक्शन भी सेट कर रहे हैं। अभी हम डाउन डायरेक्शन यूज कर रहे हैं। तो यहाँ हमने लिखा डायरेक्शन एट्रीब्यूट, इसके अंदर हमने वैल्यू लिखी डाउन, डबल कोटेशन क्लोज। अभी हम इसको सेव कर रहे हैं फाइल को और इसको हम रन कर रहे हैं। F5 किया तो अब आप देखोगे कि जो आपका टेक्स्ट है, ऑल्टरनेट बिहेवियर है इसका, ये बाउंस जैसे बॉल बाउंस करती है वैसे मूव होता है इसके अंदर टेक्स्ट। अगर आप अपने टेक्स्ट को विद इन बॉक्स के अंदर और भी मूव करना चाहते हो तब हम एक और मार्क्यू टैग लेंगे, उसके अंदर फिर हम बिहेवियर क्या है ऑल्टरनेट सेट कर देंगे। तो यहाँ हम एक और मार्क्यू टैग लिखेंगे, इसके अंदर हम बिहेवियर लिखेंगे is equal to alternate double quotation close, और हम ये मार्क्यू टैग यहाँ क्लोज कर देंगे, एक और मार्क्यू टैग क्लोज कर देंगे, फाइल को सेव करेंगे, रिफ्रेश करेंगे। तो अब आप देखोगे कि आपका जो टेक्स्ट है इस टाइप से बाउंस होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप क्या है मार्क्यू टैग की क्या कर सकते हो, हाइट एंड विड्थ सेट कर सकते हो। बैकग्राउंड कलर अप्लाई करना है तो आप बैकग्राउंड कलर भी अप्लाई कर सकते हो। तो ये आपके मार्क्यू टैग का प्रैक्टिकल है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और ये आपकी आउटपुट है। नेक्स्ट हम मार्क्यू टैग के प्रीवियस क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, which tag is used for scrolling the text. तो आपको पता है मार्क्यू टैग यूज किया जाता है, तो डी हमारा राइट आंसर है।
नेक्स्ट है marquee is what type of tag. तो मार्क्यू जो हमारा है कंटेनर टैग है, पेयर्ड टैग भी बोल सकते हो, कंटेनर टैग भी बोल सकते हो। अगर हम इसको ओपन करते हैं तो हमें इसको क्लोज भी करना पड़ता है। नेक्स्ट है what is the default direction क्या है मार्क्यू टैग की? तो आपको पता है तो ये बाय डिफॉल्ट क्या है, लेफ्ट साइड मूव करता है अगर आप इसकी कोई डायरेक्शन मेंशन नहीं करोगे तो। नेक्स्ट है with the help of marquee tag we can scroll. तो हम मार्क्यू टैग की हेल्प से क्या है, टेक्स्ट को भी scroll करवा सकते हैं, इमेज को भी scroll करवा सकते हैं। तो सी हमारा राइट आंसर है। तो ये था हमारे मार्क्यू टैग के बारे में। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक एंड कमेंट जरूर करें। Thanks for watching. जिस तरह।